रेलवे के लिए साल 2020 कई मायनों में अलग था कोरोना महमारी के चलते जब ऐसा पहली बार हुआ कि रेलवे ने यातरी संबंधी सेवाओं को लगभग 6 महीने के लिए बंद किया तब किसी को यह अंदाजा नहीं था कि इसके बाद रेलवे लोगों के लिए सोविधाओं और यातरा अनुभव का बहतर विकल्प बन कर उबरेगी जनवरी से लेकर दिसंबर तक रेलवे ने अपनी कई योजनाओं को जमीनी हकिकत बनाया तो कई योजनाए कोरोना की भेट चड़ गई हाला कि साल के अंत तक रेलवे का दिल्ली मंडल एक बार फिर नए साल में नए योजनाओं और यात्रियों के सुगम अनुभव के लिए प्रतिबदता दिखाने के लिए तैयार है जनवरी फरवरी जैसा मैंने आपको बताया उस दौरान तो हमारी योजनाओं जो है और ऐसा नहीं है कि सारी योजनाओं पूरी नहीं हुई, काफी सारी सीरे चड़ी परवान हुई लेकिन उसके अलावा आपको ये जानकर भी हर्श होगा कि इस दौरान कुछ ऐसे कारे भी किये गए जो कि एक्चुली किसी तरह की योजना में शामिल नहीं थे लेकिन जैसे कहते हैं लाइफ को जैसे सामने चुनोती आते उसके मताबिक रिस्पॉंड करना जादा जरूरी होता है उत्तर रेलवे भारतिय रेल का सबसे बड़ा जोन है इस जोन के अधीन कुल एक हजार पच्चुस स्टेशन आते हैं जोन का दिल्ली मंडल सबसे खास माना जाता है शायद इसी लिए भी कि दिल्ली देश की राजधानी है नई दिल्ली स्टेशन देश के सबसे बड़े स्टेशनों में से एक है दिल्ली मंडल के लिए भी ये खास है साल 2020 के लिए इस स्टेशन के लिए बहुत सी प्लानिंग की गई थी लेकिन प्लानिंग कोरोना ने चौपट कर दी इस साल 2020 आप जानते हैं कि unprecedented रहा है इसमें सबसे बड़ी चुनोती पूरे भारत को यह नहीं बलकि पूरे विश्व को देखनी पड़ी वो थी COVID-19 COVID-19 के चलते उत्तर रेलवे और दिली मंडल दोनों के जो प्लान्स थे उसमें एक तरह से बाधा के तौर पर सामने आया कोरोना के कारण पुरानी योजनाए जिनहें साल 2020 तक पूरा कर लिया जाना था वो भी आगे के लिए टल गई अब नई उम्मीदों के साथ नए साल का इंतजार है जो जाहिर है कि यात्रियों के लिए भी फायदे मंद होगा जाहिर है कि साल 2020 का समय रेलवे के लिए भी मुश्किल भरा था हलांकि इस दौरान रेलवे सारजनिक परिवहन प्रडाली में एक बहतर विकल्प बन कर उबरी है कुछी दिनों में साल 2021 आने वाला है और इस साल से भी रेलवे के अधिकारियों को तमाम उम्मीदे है देखना होगा कि आने वाले दिनों में रेलवे अपनी योजनाओं को जमीनी हकीकत कैसे बनाती है साथ ही लोगों के लिए क्या कुछ अन्य इंतजाम होते हैं आकाश शर्मा, ETV भारत, दिली